हाद रणी बैनों भाईयों नमस्कार नपनित दिनेश नारान पांडे अध्यात्मिक पेदांग जूतिस के ग्रहवाने यूटीव चैनल पर आपका हारदिक अभिनंदन करता हूं आपका स्वागत करता हूं एक बार प्रेम से बोलिए जय माता की मैंनों भाईयों इस महीने की जो ग्रह गोचर की स्थिति है राहु केतु के मध्य में सारे ग्रह है राहु केतु के बीच में जब सारे ग्रह हो जाते हैं तो एक बंधन योग बन जाता है काल सर्प योग भी उसको आप कहते हैं तो ये ब बंधन में डाले रखता है, चाहे वो व्यापारिक छेत्र हो चाहे पारिवारिक छेत्र हो चाहे सामाज़ी छेत्र हो चलिए बहनोबाईयों बताता हूँ कन्या राशी के बारे में सबसे पहले आपको बताऊंगा कि कन्या राशी के अगर व्यक्ति हैं आपका नाम कहने के नाम से भी कन्या राशी का है तो आपको किन राशी वालों से अच्छे लाभ मिल सकते हैं इसी विशे को पहले बताऊंगा तो बैनों बाईयों कन्या राशी के जातक हैं तो आपको करक राशी के व्यक्ति से जीवन में अच्छे लाभ ही मिलेंगे ब्रश राशी का व्यक्ति अगर उससे आप मित्रता करते हैं तो आपकी भाग्य ब्रध्धी और पदोनती में ब्रश राशी का व्यक्ति सदयव आपको सहायक होगा मीन राशी का व्यक्ति आपका अच्छा पार्टनर हो सकता है अच्छा साजीदार हो सकता है लेकिन पारदर्शिता और दोनों के बीच में मां सम्मान की भावना जरूर रहनी चाहिए मकर राशिका व्यक्ती जो भी होगा वो आप को अच्छा मार्ग दर्शन दे सकता है उसकी सलाह आपको परेशानियों से बाहर कर सकती है वही ब्रश्शिक राशिका व्यक्ती आपको सदैव सहियो करेगा समर्थन करेगा हाँ हो सकता है कि वो आपकी आर्थिक मदद ना कर पावे तो बैनों वाईयों सबसे पहले बात करता हूं आपके लगनेश की कन्या राशी में लगनेश होता है बुधु और करमेश भी होता है तो सबसे पहले लगनेश और करमेश बुध की बात करें त तो इस माह बुद्ध का तीन राशियों में परिवर्तन होगा, नौ मई तक यह नौ आस्टम भाव में गोचर करेगा, अब जब आस्टम भाव में गोचर करेगा तो सारी रिक्सुख में कमी आएगी, मानशी का सांती वानी में हो सकता है कि असक्चता हो, मानी आपकी गलत हो स सकती है भोजन में आरूची हो सकती है लेकिन परिस्थितियां आपके अंदर अच्छा बौधिक विकास कर देंगी पुत्र सुख धन लाव आपका ठीक रहेगा नौ मई से पच्चिस मई के बीच की जो बुद्ध की स्थिति है नमंभाव में तो 14 माई के बाद मानसी का वशाद उत्पन कर सकती है सभी कारियों में अवरोध उत्पन हो सकता है अन्य लोगों से उत्पीलन प्राप्त होना संभव हो सकता है और इससे आपको कस्च का नमभा होगा फित्विकार और गलब खानपान आपको पीड़ा दे सकता है इस आवधि में माता दुर्गा जी का पूजन और दुर्गा चालिसा का पाट करना आपके लिए लाब दायक रहेगा 25 माई के बाद वुद्ध की जो इस्तिती रहेगी वो दसंभाव में ये आपको अच्छे लाब देगी आपकी पदोननती हो सकती है वानी की चतुरता से आप अच्छे काम कर सकते हैं दुसमनों पर विजय प्राप्त कर सकते हैं खाने पीने का समय आपका अनिश्शित रहेगा वरतमान परिस्तितियों से गलत भाशा का प्रियोग आप इस अवधी में बिल्कुल ना करें तो राज शम्मानित्यादिया आपको प्राप्त हो सुखेश और सप्तमेश गुरु की बात करें तो सुखेश और सप्तमेश गुरु की पंचम भाव में इस्तिती ठीक नहीं रहेगी संतान को कस्ठ हो सकता है, परिशानियां बनी रह सकती हैं, इसके बावजूद भागे के सहयोग से आपको धनलाब होगा, ब्यापार में एक बंधन का आभास होगा, कार्यों में बेवजह की बाधाएं आपका रास्ता रोकेंगी, अब पंचमेश और खस्टेश शनी पंचम भाव में है, दामपत्य जीवन में परिशानी हो सकती है, संतान कस्ठ हो सकता है, सिच्छा में ब्यावधानों के साथ सफलता मिल सकती है, ब्यावसाय में परिशानी होगी, गुप्त युक्तियों से सफलता मिलेगी, धन का लाव भी मिलेगा, संघर स्पून जी शुक्र की भाग्य भाव में स्वग्रही इस्थिती भाग्य की प्रबल सक्ति पैदा करेगी आपके पास धनागम की बेवस्थाएं बनी रहेंगी यश्व सम्मान की ब्रद्धी होगी भाई बहनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा सुख प्राप्त होगा और परिवार का भी पू प्रण कस्ट विद्या बुद्धी में सफलता आगे अगर मैं आमदनी की बात करूं तो आमदनी में कठिनाई और खर्च अधिक रहेगा पांच मई के बाद मंगल की कुम्भराशी में छटे भाव में इस्थिती भाई बहनों से विरोध खर्च अधिक स्वास्ति की खराब करना चाहिए हनुमान जी का प्रशाच चणावे प्रति मंगलवार को राहु की स्थिती आपको अच्छे लाब देगी खास तोर पर 25 मई तक यस प्रसिधी सत्रूं पर बिजय और राजनैतिक लाब लेने के प्रियास आपके सफल होंगे इस माह सुक सांति के लिए आपको स संकस्ट मोचन गणपती स्तोत्र का पूरे माह जब करना चाहिए यह बहुत फायदा देगा इस महीने कि कुछ तारीख है ठीक नहीं है वो मैं बता दूं कि 2, 3, 8, 9, 13, 14, 16, 20, 21, 25 और 26 यह तारीख हैं आपके लिए अच्छी नहीं है तो इन तारीखों पर सोड़ा सावधा रहें शतर कर रहें वैनों भाईयों लागडाउन चल लहाए घर में रहें और कोसिस करें कि बहुत आवश्यक हो तभी बाहर निकलें क्योंकि इससे आपके परिवार की सुरच्छा है समाज की सुरच्छा है और जो हम सब संघर्स कर रहे हैं जिस बीमारी से उस बीमारी को दूर करने में ये आपके लिए बहुत ठीक साबित होगा आप सुखी रहें समर्द्धना इसी मंगलमाई कामना के साथ मैं पुनह आपसे विदा लेता हूं एक बार प्रेम से बोलिए जय माता की